हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आप ही के Magnet Brains पे, एक ऐसा यूट्यूब चैनल जो कि आपके लिए लेकर आता है क्वालिटी कंटेंट बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के। जी हाँ, यहाँ पे total and total free education आपको प्रोवाइड करी जाती है और किसी भी टाइप का कूपन कोड आपसे नहीं मांगा जाता। Total free education on various platforms. जी हाँ, आप हमारे वीडियोस देख सकते हैं यूट्यूब के अलावा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पे Magnet Brains डॉट कॉम और साथ ही साथ हमारा एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं आप Magnet Brains के नाम से। तो हमारे पास रिसेंटली क्या हुआ, बहुत सारे कमेंट्स में बहुत क्वेरीज आ रही थी कि यार सर आप लोगों का जो, जो पूरा रिसोर्स है, आप लोगों का जो आप कंटेंट है, MCQs हैं, ये हमको कहाँ से मिल सकते हैं, आप लोग किस चीज़ से इंस्पायर्ड हो, आपको अपना रिसोर्स कैसे लेकर आ रहे हो इन सब चीज़ पे। तो हमने सोचा कल ना क्यों नहीं यार फ्री वीडियोस के साथ साथ एक नई पहल लेकर आए। तो फ्री वीडियोस तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, बट अब हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं क्या, हमारा ई बुक्स और ई कंटेंट। जी हाँ, आपको Magnet Brains प्रोवाइड करेगा बुक्स और ई कंटेंट, और उस कंटेंट में मिलेंगे आपको MCQs, कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स, बुक्स और बहुत सारी चीज़ें। तो अगर आप और जानना चाहते हैं इस कंटेंट के बारे में तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए फॉर्म को ज़रूर भरें and our team will get back to you. तो इस वीडियो में हम आपसे बात करने जा रहे हैं forest society and pastoralism in modern world के MCQs के बारे में। कुछ क्वेश्चंस देखेंगे, बिगिनर लेवल से चालू करेंगे जो कि काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड और ईजी होंगे, और जाएंगे हाई ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चंस पे। तो चलिए without any kind of wait, further wait आपके लिए जाते हैं सबसे पहला क्वेश्चन पे। Forest are mostly cleared for, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है। Industrial use, cultivation, pasture and fuel wood. तो जाहिर सी बात है इंडस्ट्रीज इस्टेब्लिश करने के लिए भी हमें लैंड की जरूरत है, तो फॉरेस्ट क्लियर करने पड़ेंगे। कल्टीवेशन ऑफकोर्स सी बात है भाई, अगर पेड़ हैं तो कल्टीवेशन नहीं हो सकता, उसके लिए लेवल फील्ड चाहिए। और पास्चर और फ्यूल वुड के लिए तो ऑफकोर्स सी बात है हमको फॉरेस्ट पे डिपेंड होना पड़ता है। आंसर क्या जाएगा इसका, all of these. In 1600, approximately dash of India's land mass was under cultivation. Half, one fourth, 60%, one sixth. तो आंसर क्या रहेगा इसका, one sixth of the land was under cultivation in 1600. और पूरा इंडिया का वन सिक्स्थ लैंड किस में आ जाता है, कल्टीवेशन में आ जाता है इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे। British directly encourage the production of commercial crops like, देखो अब इनमें से ऑप्शन देखो, जूट, शुगर, वीट, कॉटन। ठीक है, अब देखो कमर्शियल क्रॉप्स की प्रोडक्शन की बात आ रही है तो शुगर और वीट तो कमर्शियल है ही नहीं, ठीक है, मतलब एटलीस्ट वीट तो कमर्शियल है नहीं। शुगर की जब हम बात करते हैं तो शुगर प्रोड्यूस होता है शुगर केन से, तो अगर यहाँ पे शुगर की जगह शुगर केन होता तो ये वायबल ऑप्शन हो सकता था। ठीक है, चलो ये दो तो कैंसिल हो गए। जूट की बात करते हैं तो जूट क्या है, एक फाइब्रस क्रॉप है और सीधे सीधा आपका एक कमर्शियल क्रॉप भी है। कॉटन की बात करते हैं तो उस टाइम इंडस्ट्रियलाइजेशन चल रहा होता है, कॉटन तो ऑलमोस्ट क्या होता है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है। तो जूट और कॉटन 1 एंड 4 एक ऐसी चीज है जिसपे ब्रिटिशर्स क्या कर सकते हैं, कॉमन सेंस अगर लगाया जाए तो इन चीजों पे एम्फेसिस कर सकते हैं। ऑप्शन देखते हैं, 1 एंड 2 ओनली, तो 2 में तो शुगर आ गया तो ये हट गया, ठीक है, 2 और 3 जहां है वो कट गया, ठीक है, 2 और 3, 3 टू। ठीक है, आंसर क्या आएगा आपके पास? One and four only. Answer क्या आएगा? One and four only. In early 19th century, the colonial state thought that forests were productive, unproductive, important या none of these. Colonial state की जब हम बात करते हैं तो उनको रेवेन्यू क्या करना था, इंक्रीज करना था, राइट। तो अब फॉरेस्ट वाले एरिया में क्या करेंगे, जाहिर सी बात है वहां पे कोई टाइप का टैक्स भी इंपोज करेंगे तो वो उस पर मॉनिटरिंग करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसलिए वो ये सोचते थे कि जो फॉरेस्ट है ये क्या है, एक अलग चीज़ है और क्या है आपका अनप्रोडक्टिव है। ठीक है, इस पर किसी भी तरीके से रेवेन्यू जनरेट कर पाना बहुत मुश्किल होगा, इम्पॉसिबल नहीं होगा बट मुश्किल होगा। तो और दूसरी चीज, मल्टीपल स्पीसीज हैं और इनको चाहिए एक ही पर्टिकुलर स्पीसीज जिसको बिल्डिंग और शिप्स बनाने में क्या हो जाए, काम आ जाए। आंसर क्या जाएगा इसका? B, unproductive. The Ngarrindjeri was were aboriginal communities of, ठीक है, तो नागारंजेरी ये कहाँ की ओरिजिनल आपकी कम्युनिटी आती है? तो जब हम बात करते हैं इनके बारे में तो ये ऑस्ट्रेलिया की जो क्या है एबॉरिजिन कम्युनिटी है। कहाँ की है? ऑस्ट्रेलिया की। ठीक है, आंसर क्या जाएगा इसका? C, Australia. Which of the following forest in England were disappearing by early 19th century? Early 19th century की बात करें तो इंग्लैंड में कौन से फॉरेस्ट क्या होते हैं आपके डिसअपीयर होते हैं? टीक, पाइन, ओक या बैम्बू। ठीक है, बैम्बू की बात करें तो बैम्बू वहां पे होगा नहीं क्योंकि यहाँ उसको क्या चाहिए, ट्रॉपिकल क्लाइमेट चाहिए, बहुत सारा रेनफॉल चाहिए। ओक, ओक ऐसे ट्री है जो कि किस में बिल्ड होता है, आपकी शिप और हाउसेस। तो आंसर, पॉसिबल आंसर क्या हो सकता है? सी, ओक। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? C, oak. To lay railway line dash were essential to hold the tracks together, concrete, sleeper, forest या आयरन। देखो रेलवे लाइन तो आयरन से ही बनेगी तो आयरन तो यहाँ पे कैंसिल हो गया। ठीक है, अब हमको क्या चाहिए, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे किसी एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट के बारे में और फॉरेस्ट तो अपने आप क्या हो जाएगा, हट जाएगा, बचता है कंक्रीट और स्लीपर्स। कंक्रीट की बात करते हैं तो कंक्रीट क्रैक हो सकता है प्रेशर से, फट सकता है, टूट सकता है, बट स्लीपर्स की बात करें तो यही एक वो लकड़ी के लॉग्स होते हैं जो कि किसको होल्ड करके रखते हैं, तो आपके रेलवे ट्रैक्स को होल्ड करके रखते हैं। आंसर क्या जाएगा इसका? बी, स्लीपर्स। और अपने आप में ये एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट भी होता है डिफॉरेस्टेशन का during colonial times. From the dash the railway network expanded rapidly. अब यहाँ पे ईयर दिए हैं तो 1860 के टाइम जो था, ठीक है, इस टाइम पे क्या होता है, रेलवे जो है इंडिया में बहुत ही रैपिडली स्प्रेड करता है और डीपली पेनिट्रेट करता है अपनी इंडियन इकोनॉमी में और इंडियन सोसाइटी में। आंसर क्या जाएगा? 1860। 1860 का दशक ऐसा था जब इंडिया में रेलवे की लाइंस जो हैं वो बहुत ही रैपिडली बिछाई गई। Indus Valley railway was constructed between, Indus valley railway जो लाइन बिछाई गई थी वो किस स्टेशन या किस दो शहरों के बीच में उठाई गई थी, तो वो था मुल्तान और सुकूर। किसके बीच में? मुल्तान और सुकूर के बीच में क्या थी आपकी इंडस वाली जो रेलवे लाइन है वो एस्टैब्लिश करी गई थी। आंसर क्या जाएगा इसका? D, Multan and Sukkur.
Large areas of natural forest in Europe were cleared to make way for tea plantation, coffee plantation, rubber plantation, all of these. अब ये देखो, ये सब क्या है, कमर्शियल यूज है, ठीक है। तो इन तीनों की जरूरत कहाँ है, इंग्लैंड में है। एकदम से हमें पॉपुलेशन बूस्ट देखने को मिलता है, इंडस्ट्रियलाइजेशन देखने को मिलता है, लोगों में थोड़ी बहुत आप कह सकते हो पैसा रेगुलेट होता है। तो क्या होगा, ऑल ऑफ दीज, इन सभी चीजों के लिए क्या थी, इंग्लैंड को जरूरत थी फॉरेस्ट क्लियर करने की। आंसर क्या जाएगा इसका, D, all of these. British needed forest in order to build dash and dash, ठीक है। दो हमारे पास ऑप्शन है यहाँ पे, आ, दो इन द ब्लैंक है, चार ऑप्शन है, houses, ships, factories, all of this. देखो ऑल ऑफ दिस तो कट गया, ठीक है। तो हमको क्या चाहिए, हाउसेस एंड आपके शिप्स। फैक्ट्रीज क्या लोहे से बनेंगे क्योंकि उनको सस्टेनेबल रहना है, उसमें फर्नेसेस चलेंगे तो वुड यूज नहीं हो सकता, ठीक है। तो हाउसेस और शिप्स एक ऐसी पर्टिकुलर चीज है जो कि क्या है, इंपॉर्टेंट है, और इसी के लिए हमको क्या चाहिए, ब्रिटिशर्स को वुड चाहिए, ठीक है। आंसर क्या जाएगा इसका, 1 and 2 only. Dietrich Brandis, a dash expert, was the first Inspector General of Forest in India. तो first inspector general of forest of India आते हैं डीट्रिच ब्रांडिस, जो कि अपने आप में क्या थे, तो ब्रिटिश पे बिल्कुल मत जाना, ठीक है, ब्रिटिशर नहीं थे ये, ये क्या थे, जर्मन थे, ठीक है। He was a German expert of आपका फॉरेस्ट्री, और इनको first inspector general of forest बनाया। इन्होंने ही जाके आगे क्या करा, हमारा फॉरेस्ट का जो एक मैनेजमेंट पूरा इंस्टीट्यूट है, ठीक है, वो एस्टैब्लिश करते हैं देहरादून में। आंसर क्या जाएगा इसका, A German. Popular forest are, sorry, poplar forest are good mainly for, poplar forest की बात करता हूं तो ये यूएसए में पड़ जाते हैं, और ये सबसे इंपॉर्टेंट थे टिम्बर के लिए। किसके लिए, टिम्बर के लिए। ऑब्वियसली बात है, हम फॉरेस्ट्री पढ़ रहे हैं तो हमको लीव्स और फ्रूट्स तो नहीं चाहिए, है ना। लीव्स और फ्रूट्स की बात करते हैं तो हम इसको एग्रीकल्चर में पढ़ते हैं, बट हम फॉरेस्ट्री में पढ़ रहे हैं तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, B timber. Indian forest services was set up in, तो इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज क्या है, कौन से ईयर में स्टैब्लिश होती हैं, तो आंसर जाएगा 1864। कब आती हैं, 1864 में इंडियन फॉरेस्ट एक्ट आता है और उसी के through Indian forest services create करी जाती है। ब्रांडिस, अ, जो रहते हैं आपके, जो जर्मन एक्सपर्ट रहते हैं, उन्हीं के गाइडेंस में इसको स्टैब्लिश करा जाता है। The Imperial Forest Research Institute, Imperial Forest Research Institute जो आके इंडियन फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट के नाम से जाना जाता है, 1906 में स्टैब्लिश होता है। कहाँ होता है, कलकत्ता, मद्रास, भोपाल। देखो भोपाल में क्या है आपका आईआईएफएम है, Indian Institute of forest management. एकलौता इंस्टीट्यूट है फॉरेस्ट मैनेजमेंट पढ़ने के लिए, कैट के थ्रू एडमिशन हो सकता है। तो ये एकलौता इंस्टीट्यूट कहाँ पड़ता है? भोपाल में पड़ता है। बट हम किसकी बात कर रहे हैं? फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट के बारे में, ना कि फॉरेस्ट मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट के बारे में। तो भोपाल जो ऑप्शन होता है वो कैंसिल हो जाता है। मद्रास कैलकाटा की बात करें तो ये ऑफकोर्स ही बात है, ब्रिटिशर्स के टाइम पे ये बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर्स हुआ करते थे। इवन कैलकाटा तो उनकी क्या थी भाई, आप कह सकते हो कैपिटल थी। बट ये कहाँ एस्टैब्लिश होता है? देहरादून में। देहरादून में एस्टैब्लिश होता है, वहाँ के फॉरेस्ट में एस्टैब्लिश होता है। वहाँ पे क्या होता है, फॉरेस्ट की बहुत ज़रूरत रहती है और वहाँ पे रिसर्च करी जा सकती है फॉरेस्ट के अलग अलग टाइप से, इसलिए कहाँ होगा ये? देहरादून में होगा। कैलकाटा मद्रास में इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि ये शहर है, ये अर्बनाइज्ड एरिया है, यहाँ पे फॉरेस्ट की कमी है। आंसर क्या जाएगा इसका? ए देहरादून। और बी भोपाल, डी भोपाल के बारे में याद रखिएगा, यहाँ पे Indian Institute of Forest Management है। सिलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट. देखो क्या करना है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट सिलेक्ट करना है। Forest Act was amended in 1878 and then in 1927, ठीक है। For 1878 Act divided the forest into four categories. भाई साहब ये गलत है, तीन कैटेगरी में हुआ था, ठीक है, रिजर्व्ड, प्रोटेक्टेड और विलेज फॉरेस्ट। ये तीन कैटेगरी बनाई गई थी, ना कि चार category. The best forest were called reserve forest, बिल्कुल सही बात है। Plantation was done under scientific forestry, ये भी सही बात है। आंसर क्या जाएगा इसका? बी। आंसर क्या जाएगा? B. Select the odd one out. Penda, Jhum, चिनमेट, चिटमेने और पोडू, ठीक है। अब देखो पेंडा, झूम, पोडू, चिटमेने, ये सब क्या है? ये सब शिफ्टिंग एग्रीकल्चर है, स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर है, ठीक है। बट जब हम बात करते हैं चिटमेने के बारे में बात करते हैं तो ये कौन सी कंट्री से? जाम्बिया। बाकी तीन देखे पेंडा, झूम और पोडू जो है ये हमारे इंडिया में शिफ्टिंग एग्रीकल्चर के अलग-अलग नाम आ जाते हैं। तो ऑड वन आउट इसमें से कौन सा होगा? चितमेन है, ठीक है। आंसर क्या जाएगा इसका? सी। Korawa, Karacha and Yerukula were the nomadic and pastoralist community of, ठीक है। यहाँ पे आपके सामने दिए गए पैस्टोरलिस्ट कम्युनिटी दी गई है, इनमें से किस पैस्टोरलिस्ट कम्युनिटी में क्या होता है, ये जो पैस्टोरलिस्ट है ये फाउंड होते हैं। मध्य प्रदेश की बात करते हैं, मध्य प्रदेश में क्या थे? बंजारे थे, ठीक है। तो मध्य प्रदेश तो यहाँ पे कैंसिल हो गया, ठीक है। तो हमारे पास तीन ऑप्शन बचते हैं, झारखंड, उड़ीसा और मद्रास। अब मद्रास की जब हम बात करते हैं तो ये क्या था, एक प्लेटू पे एस्टैब्लिश था और आपके साउथ सदर्न रीजन में पड़ता है। उड़ीसा कोस्टल पर आ जाएगा, झारखंड अपने अगेन प्लेटू पर जाएगा। तो आंसर इसका पॉसिबल वायबल कौन सा होना चाहिए? सी मद्रास। जी हाँ, तमिलनाडु आंध्र वाला एरिया जो है वहां पे ये कम्युनिटीज पाई जाती थी जो कि आपकी पैस्टोरलिस्ट नोमैड्स थी।
The colonial power in Indonesia were, Indonesia पे सबसे पहले कॉलोनियल पावर कौन थी, ये किसने एस्टैब्लिश करी थी? तो पोर्चुगीज, ब्रिटेन, फ्रांस और डच। आंसर क्या जाएगा इसका? ए, डच। ठीक है, तो डच थे जिन्होंने क्या करा था, वहां पे कॉलोनियल पावर एस्टैब्लिश करी थी और वहां पे काफी हद तक रूल करा था। अल्टीमेटली इंडोनेशिया को कौन कैप्चर कर लेता है? तो जापान कर लेता है। Excuse me. Dash herders, sorry, dash herded camels and other group, group reared sheeps and goat. मतलब एक ही पर्टिकुलर ये पेस्टोरल कम्युनिटी है, इसमें दो ग्रुप बनाए थे। तो जब हम बात करते हैं गुजर, बखरवाल, भूटियास, बंजारा और रायकास के बारे में, तो रायकास एक ऐसी पर्टिकुलर कम्युनिटी थी जिसमें दो सेक्शन डिवाइडेड थे। कहाँ के थे ये? राजस्थान के थे, बाड़मेर, बीकानेर, जोधपुर, जैसलमेर साइड पर रहा करते थे ये लोग, मानसून में वहीं रहते थे। उसके बाद ये लोग पानी और फॉडर की तलाश में आगे बढ़ते थे। आंसर क्या जाएगा इसका? ए, रायकास। चलिए अब देखते हैं कुछ high order level thinking questions. चलो, लार्डिंग, मिल्पा, टावी, चेना, सेंट्रल अमेरिका, ये सब क्या है? ये आपके कल्टीवेशन प्रोसेस है। मिल्पा की बात करते हैं तो मिल्पा मेक्सिको में आता है, आपके सेंट्रल अमेरिका में आता है। ठीक है, लार्डिंग की बात करें तो देखो चेना आ जाता है श्रीलंका का, ठीक है, तो टू का तो हो गया वन और फोर का हो गया फोर। चलो एक बार देख लेते हैं, ऑप्शन मैच कर लेते हैं, आगे सॉल्व क्यों करना। टू का हो गया वन, टू का वन, खत्म कहानी। ठीक है, फोर का फोर, आंसर क्या जाएगा इसका? ए। ठीक है, आंसर क्या आ गया आपका? ए। आगे सॉल्व करने की जरूरत नहीं, जो पता है पहले उसको सॉल्व करो, बाद में बाकी का देखा जाएगा। चलो, read the following statement and choose whether which ones are true and false. In shifting cultivation, parts of forest are cut down and burnt in rotation. True statement है। European forester regarded shifting cultivation as harmful for forest. बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Taungya was a forest product. जी नहीं, ये फॉरेस्ट प्रोडक्ट नहीं था, ये एक टाइप का एग्रीकल्चर था। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा? फॉल्स हो जाएगा। Under colonial rule the scale of hunting decreased. बिल्कुल नहीं भाई साहब, हम देखते हैं स्केल ऑफ हंटिंग इंक्रीजेस, तो ये भी क्या हो जाएगा? फॉल्स हो जाएगा। तो हमारे पास क्या है? True true false false, true true false false, option number C. चलिए next question, fill in the blanks. ठीक है, मुंदुरुकु पीपल, देखो भाई यहाँ बहुत डिफिकल्ट टर्म आ गया है, सीधी सी कहानी है, इसको नहीं छेड़ेंगे पहले वाले। और people of dash who lived in the villages on high grounds and cultivated dash. ठीक है, कोई बात नहीं, लोगों नहीं पता क्या कल्टीवेट कर रहे हैं, हमें नहीं पता। बिगैन टू कलेक्ट लेटेक्स। देखो लेटेक्स क्या है, इससे रबर बनता है, क्या बनता है इससे? रबर बनता है, ठीक है। तो अब देखो कल्टीवेशन का अपने को रबर प्लांट का नाम एग्जैक्टली अपने याद नहीं है, कोई बात नहीं, छोड़ो, बट हमको ये याद है रबर जब हमने चैप्टर पढ़ा था तो रबर को हमने रिलेट करा था ब्राजील से। किससे? ब्राजील से, ठीक है ना। चलो तो मोरक्को पीपल ऑफ ब्राजील आना चाहिए, राइट। तो ऑप्शन देखो ब्राजील आ रहा है, बाकी सारे ऑप्शन छोड़ दो, कोई जरूरत नहीं है, आगे का आंसर चेक करने की जरूरत ही नहीं है। दूसरा में मोनिया का जाएगा, ट्रेडर और ट्रेडर आ जाएगा। आंसर देख लेते हैं, डी ब्राजील। एक दो ब्लैंक सॉल्व करी है, आगे का सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। इसी तरीके से आप क्या कर सकते हो, अपना टाइम मैनेज कर सकते हो और बचा सकते हो। पूरे सारे के सारे ऑप्शन सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, ऑप्शन देखो, ठीक है, जो फिट बैठ रहा है ऑब्वियसली आगे का भी वही होगा। चलो match the following columns and choose the correct, ठीक है, ऑप्शन, ठीक है। कलंगास, बॉन्डनेशन सिस्टम, बुग्याल्स, बाखरवाल, ठीक है। चलो ये क्या हुआ, कुछ अपने ऑप्शंस हो गए। बाखरवाल की बात करते हैं हम, तो ये कहाँ आते हैं? सीधे आपके जम्मू कश्मीर में आते हैं, ठीक है। तो फोर का फोर, फोर का फोर एक ही जगह मिल रहा है, कोई बात नहीं, जो पता है, जो याद कर सकते हो उसको याद करो, उसके दम पे अपना पूरा क्या करो, एमसीक्यू सॉल्व करो। आंसर क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए, देख लेते हैं, ऑप्शन बी ही है, ठीक है। ऐसे सॉल्व करना है यार। चलो read the given statement and select the correct option. इसको पूरा प्लीज सॉल्व करना है, ठीक है, इसको ऐसे तुक्के नहीं लगाना। गड़ी शेपर्ड वर फ्रॉम तमिलनाडु, जी नहीं, ये बिल्कुल तमिलनाडु से नहीं, तो स्टेटमेंट वन क्या है? फॉल्स है, ठीक है। तो both statement one and two are true, खत्म। Both statement one and two are true, खत्म। स्टेटमेंट वन इज ट्रू, खत्म। आंसर क्या जाएगा? Statement one is false but statement two is true. पढ़ने की आगे जरूरत ही नहीं है, सीधी सी कहानी है। हमको पता है ये चीज गलत है, तो जो ट्रू दे, दे रहे हैं इसमें उसको हटाओ, ऑप्शन एलिमिनेट करो, आंसर क्या जाएगा आपका? चलिए, तो ये थे आपके कुछ तरीके जिनसे आप क्या कर सकते हैं, अपने हाई ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। कुछ नहीं है, सिंपल एलिमिनेशन लगाना है, जो सबसे पहले बन रहा है, जो सबसे ईजिएस्ट लग रहा है उसको सॉल्व करना और ऑप्शंस देख के उस पर्टिकुलर आंसर पे टिक लगाना। Magnet Brains आपके लिए लेकर आता है किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के पूरे कोर्सेज, बहुत सारे अलग अलग कोर्सेज हंड्रेड परसेंट फ्री। हमारे यहाँ पे आपको मिलेंगे किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के आपके CBSE, UP board, Bihar board, साथ में आपको मिलेगा IIT, NEET, JEE, various courses total and total free. आप हमारे वेरियस प्लेटफॉर्म्स जैसे कि हमारी वेबसाइट Magnet Brains डॉट कॉम या हमारा एप्लीकेशन जो कि है प्ले स्टोर पे, अगर आप इन प्लेटफॉर्म्स पे हमारे वीडियोस देखते हैं तो दो या तीन वीडियोस देखने के बाद आपसे किसी भी टाइप का कूपन कोड नहीं मांगा जाएगा। Total free education Magnet Brains आपके लिए लेकर आता है। साथ साथ हमारा ई कंटेंट और बुक्स भी आ रहे हैं, और अगर आप चाहते हैं ये बुक्स आप तक पहुंचे तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर ज़रूर आप क्लिक करें, फॉर्म भरें and our team will get back to you. हमारे रेगुलर अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पे, सब्सक्राइब करें यूट्यूब चैनल को, लाइक करें और शेयर करते रहें ये वीडियो। बने रहिए हमारे सोशल मीडिया हैंगआउट्स पे जो कि हैं Instagram, Facebook, Telegram and Twitter. Thank you so much for watching this video.